नमस्कार मेरे प्रिय छात्रों, मैं पवन सर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके इस official channel HP YouTube classes में स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, आज और एक नए बढ़िया बेहतरीन वीडियो के साथ आज की क्लास की हम शुरुआत करें करेंगे। दोस्तों आज आप लोग को हम पढ़ाएंगे कक्षा 12 गणित अवकलन, जो अवकलन से रिलेटेड हम आपको बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। तो आज हम आप लोग को प्रश्नावली 5.2 से शुरू कर रहे हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा दोस्तों। ठीक है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को पूरा हल करना और देखना शुरू से लेकर के अंत तक, आप लोग को ये क्लास समझ में आ जाएगी। तो दोस्तों चलिए समय को देखते हुए क्लास की हम अपनी शुरुआत करते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या लिखा है, कह रहा है कि साइन यक्स स्क्वायर प्लस पाँच में यक्स के सापेक्ष अवकलन ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो हमने आपको बताया कि यदि कोई भी फलन लिखा रहता है तो उसको हम किसके बराबर मानते हैं, तो y बराबर लिखते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे y बराबर y बराबर साइन लिखेंगे यक्स स्क्वायर प्लस कितना लिखेंगे भाई, पाँच लिखेंगे, लिखेंगे ना। आप देखिए ये हम यहाँ यक्स लिखा है तो यहाँ लिखेंगे यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, यहाँ लिखेंगे यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष अवकलन, ठीक है भाई, अवकलन करने पर, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर। अब देखिए तो यहाँ जब यक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो ये आपका हो जाएगा d y by d x बराबर d by d x A, d by d x A, यहाँ लिखेंगे साइन, फिर ब्रैकेट में यक्स स्क्वायर प्लस कितना लिखेंगे, पाँच लिखेंगे। क्लियर। अब देखिए, अब आपको ये पता है कि साइन का जो अवकलन होता है वो आपका क्या होता है, तो साइन का अवकलन क्या होता है भाई, कास होता है। तो यहाँ लिखेंगे कास लिखेंगे। अब इसके साथ में कौन लगा है, देखिए जुड़ा है आपका यक्स स्क्वायर प्लस कितना लिखा है, पाँच लिखा है। अब जो इसके साथ में जुड़ा है वो कहता है हमको भी तो अवकलन कीजिए। चलिए इसको भी हम हम अवकलन कर दें, d by d x A x square plus कितना कर दें, पाँच कर दें। क्लियर। अब ये ऐसे ही रहेगा, तो यहाँ पर लिखेंगे कास, फिर लिखेंगे यक्स स्क्वायर प्लस कितना लिखेंगे, पाँच। अब देखिए यहाँ यक्स स्क्वायर लिखा है, आप जानते हैं कि यक्स स्क्वायर का जो अवकलन होता है वो कितना होता है, दो यक्स होता है, और पाँच का अवकलन क्या होगा, जीरो। तो इस तरह से इनका कुल मिलाकर के अवकलन कितना आ गया, दो यक्स। तो इस तरह आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, टू यक्स से का से ब्रैकेट में लिखेंगे यक्स स्क्वायर प्लस कितना लिखेंगे, पाँच। बस दोस्तों ये आपका आंसर आ गया। तो अब देखिए इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन यहाँ से क्या हो गया दोस्तों, क्लियर हो गया। ठीक है, तो ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये क्वेश्चन अच्छे से क्या हुआ होगा दोस्तों, समझ में आ गया है। ठीक है, तो चलिए मैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपको हल करा रहा हूँ, आप लोग उसको भी देख लीजिए। ठीक है, जी देखते हैं हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या होगा। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन तो बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लेना दिमाग में और इसको खूब रिवाइज कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए दोस्तों हल करते हैं। देखिए हम आपको बताएं कि कोई भी फलन दिया रहता तो आप सदैव उसको यक्स वाई के बराबर मान लिया करें। तो वाई बराबर लिखेंगे कास, अब उसके साथ में कौन लगा है भाई, देख लेते हैं साइन यक्स लगा है, ठीक है। अब यहाँ पर लिखेंगे यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष <coughs> सॉरी यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, ठीक है, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो यहाँ पर लिखेंगे d y by d x से बराबर डी बाई डी एक्स से का से ब्रैकेट में लिखेंगे साइन एक्स। क्लियर। अब आपको ये पता है कि जो कास का अवकलन होता है वो क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। अब देखिए यहाँ साइन हो गया, अब देखिए इसके साथ में कौन लगा है, तो इसके साथ में लगा है साइन एक्स लगा है। क्लियर। अब हम करेंगे किसका, साइन का अवकलन करेंगे, क्योंकि जिसके साथ में जो लगा रहता है उसको भी हम अवकलन करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे d by d x से साइन एक्स। क्लियर। अब देखिए अब आपको पता है कि जो साइन का अवकलन होता है वो क्या होता है आपका, कास होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस से साइन, ब्रैकेट में लिखेंगे साइन एक्स से इंटू, अब देखिए साइन का अवकलन क्या हो जाएगा, कास से एक्स हो जाएगा। बस यही दोस्तों आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है, तो ये उम्मीद करता हूँ कि ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप लोग को समझ में आ गया है। ठीक है, ऐसे ही लगातार इस वीडियो पे बने रहिए, आप लोग को पूरा तरीके से क्वेश्चन क्या हो जाएंगे, समझ में आ जाएंगे। ठीक है, बस आप लोग ऐसे ही मेहनत करते रहिए। चलिए नेक्स्ट मैं अगला क्वेश्चन हल करा रहा हूँ। जी देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है। तीसरा क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपका लिखा है साइन ए एक्स प्लस क्या लिखा है, बी लिखा है। साइन ए एक्स प्लस क्या लिखा है, बी। तो करेंगे क्या, देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे y बराबर, कोई भी फलन आपका दिया रहता है तो सदैव आप उसको y बराबर लिखा करें। Y बराबर देखिए दिखा है आपका साइन, फिर लिखा है ए एक्स ए प्लस क्या लिखा है, बी लिखा है। क्लियर। अब देख लेते हैं तो y बराबर आपका साइन ए एक्स प्लस क्या लिखा है, बी। तो यहाँ पर लिखेंगे यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष अवकलन अवकलन करने पर, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर। आप देखिए तो यहाँ पर हम लिखेंगे क्या, देखिए y का अवकलन, ये देखिए डी वाई बटे डी एक्स बराबर डी वाई डी एक्स से लिखेंगे साइन, ठीक है, साइन इसके साथ में कौन लगा है, ए एक्स प्लस क्या है, बी। क्लियर। अब आपको ये पता है कि जो साइन का अवकलन होता है वो आपका क्या होता है भाई, कास होता है। क्या होता है, कास। इसके साथ में कौन लगा है, A X plus B. Clear. अब हम करेंगे अवकलन किसका, A X plus A B X का। ए एक्स प्लस क्या करेंगे, बी करेंगे। अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे कास, फिर लिखेंगे A X A plus B into. अब आपको पता होगा ए एक्स का अवकलन, ए का अवकलन ए हो जाएगा, एक्स का अवकलन ए अर्थात ए एक्स ए हो जाएगा, अब बी का अवकलन जीरो। तो यहाँ पर हमें क्या मिल गया, ए। तो अब इसको हम ए को आगे ले लेंगे, ए फिर लिखेंगे कास, ब्रैकेट में लिखेंगे ए एक्स ए प्लस क्या लिखेंगे, बी। बस यही आपका आंसर आ गया। तो ये देखिए D Y by D X आ गया, आ गया ना। तो इस तरह से आपको कोई भी क्वेश्चन हो मेरे भाई, आप लोग अच्छे से रिवाइज करिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नोट करिए जल्दी से, मैं नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन हल आपका करा रहा हूँ। चलिए भाई देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन क्या है। देखिए लिखा है सेक, ब्रैकेट में लिखा है टेन रूट में यक्स, टेन रूट में क्या लिखा है, यक्स में यक्स के सापेक्ष अवकलन कीजिए। तो दोस्तों ये भी एक फलन दिया है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, ठीक है, लिखेंगे y बराबर, ये लिखेंगे सेक ए, फिर लिखेंगे ब्रैकेट में टेन रूट में क्या लिखेंगे, यक्स, टेन रूट में क्या लिखेंगे, यक्स। अब यहाँ पर लिखेंगे हम यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष अवकलन, ठीक है भाई, अवकलन करने पर, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर। अब देखिए हमने यक्स के सापेक्ष अवकलन कर दिया, तो यहाँ आ जाएगा आपका d y by d x बराबर डी बाई डी एक्स से सेक कोष्टक में देखिए ये क्या है आपका टेन रूट में क्या लिखा है, यक्स। अब आपको पता है कि जो सेक का अवकलन होता है, सेक यक्स का जो अवकलन होता है वो आपका होता है टेन एक्स इंटू क्या होता है, सेक एक्स इंटू क्या होता है आपका टेन एक्स होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे देखिए सेक ए, ठीक है, सेक ए यक्स, यक्स काम कौन कर रहा है, देखिए ध्यान से, टेन रूट में क्या लिखा है यक्स, ठीक है, ये कोष्टक इंटू फिर टेन यक्स होता है, क्या होता है भाई टेन ए, हाँ टेन ए यक्स, यक्स का मान आपका कितना दिया है, यही होता है ना रूट यक्स। क्लियर। अब हम किसका अवकलन करेंगे, टेन का अवकलन करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे d by d x से टेन रूट क्या लिखेंगे, यक्स लिख देंगे। अब देखिए यहाँ हम आप लिखेंगे, देखिए सेक ए ब्रैकेट में टेन रूट क्या होगा, यक्स इंटू टेन रूट में यक्स। क्लियर। अब आप जानते हैं कि जो टेन का अवकलन होता है, टेन का जो अवकलन होता है वो होता है आपका सेक स्क्वायर यक्स होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे सेक स्क्वायर यक्स, यक्स मान कितना दिया है, रूट में यक्स। अब दोस्तों हम अवकलन किसका करेंगे, रूट यक्स का। तो यहाँ डी बाई डी एक्स से क्या लिखेंगे, रूट यक्स लिखेंगे। ठीक है, रूट क्या लिखेंगे, यक्स लिखेंगे। अब देखिए हम रूट यक्स का अवकलन कर दें तो इस तरह से आपका निकल के आ जाएगा। देखिए यहाँ पर, ठीक है भाई, तो यहाँ से आपका निकल के आ जाएगा से के कोष्टक में टेन रूट यक्स से इंटू टेन रूट यक्स से। अब देखिए यहाँ भी से के स्क्वायर रूट यक्स से और जो रूट यक्स का अवकलन होता है तो वो वन अपान टू रूट क्या होता है, यक्स होता है। ठीक है, तो बस यही आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। बाकी आप और इसका सरल कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोग को समझ में आ रहा होगा। मैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपको हल कराऊंगा। ठीक है, तो क्वेश्चन में बस इतना ही आज के लिए दोस्तों। आगे नेक्स्ट अगला क्वेश्चन मैं आपको हल कराऊंगा क्वेश्चन नंबर पाँचवा से। ठीक है, तो कोशिश ये करिए आप लोग इस वीडियो को लगातार दो तीन बार देख लीजिए, आप लोग को समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट मिलते हैं फिर हम एक और नए अगले वीडियो में। तब तक सभी लोगों को धन्यवाद।